हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने YouTube channel mindwave classes में। इस video में आर्मी जीडी एवं ट्रेड्समैन का सेट फोर कंप्लीट करेंगे और इसमें टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस कवर करने वाले हैं जो कि आर्मी एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो वीडियो आप केयरफुली होकर के देखिएगा। इसमें G K, G S, maths, reasoning के टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस कवर करेंगे। तो इसका फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत कहाँ से हुई? ऑप्शन है ग्वालियर, झांसी, कानपुर, मेरठ। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, मेरठ से हुई थी भारत का प्रथम स्वतंत्रता संग्राम की शुरुआत। नेक्स्ट देखिएगा, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब और कहाँ हुआ था? ऑप्शन है अमृतसर उन्नीस सौ उन्नीस, जालंधर उन्नीस सौ तीस, चंडीगढ़ उन्नीस सौ बयालीस, गुरुदासपुर उन्नीस सौ उनतीस। तो इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, अमृतसर उन्नीस सौ उन्नीस। नेक्स्ट देखेंगे, कपास की खेती के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? लाल, काली, जलोढ़, रेगुड़। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, काली मिट्टी। परमवीर चक्र पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? ऑप्शन है संजय थापड़, राकेश शर्मा, सोमनाथ शर्मा, अर्जुन सिंह। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, सोमनाथ शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, सुभाष चंद्र बोस। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, सुभाष चंद्र बोस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, गांधी जी की मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस, दो अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस। सर्वाधिक कॉफ़ी का उत्पादन भारत के किस राज्य में किया जाता है? देखिए कॉफ़ी का उत्पादन, देखिए ऑप्शन दिया है कर्नाटक, छत्तीसगढ़, झारखंड, असम। तो कॉफ़ी का उत्पादन सर्वाधिक कर्नाटक में किया जाता है, इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन है उन्नीस सौ पैंतालीस, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ बयालीस। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, उन्नीस सौ बयालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारसी धर्म का पवित्र ग्रंथ कौन सा है? ऑप्शन है बाइबिल, जिंद अवेस्ता, तोराह, पुराण। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, पारसी धर्म का पवित्र ग्रंथ है जिंद अवेस्ता। सबसे ज़्यादा वर्षा वाला स्थान कौन सा है? ऑप्शन है मेघालय, जम्मू कश्मीर, त्रिपुरा, सिक्किम। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, मेघालय सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान। नेक्स्ट देखेंगे, पोर्ट ब्लेयर किसकी राजधानी है? लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार, दादर नागर हवेली, दमन और दीव। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की राजधानी पोर्ट ब्लेयर। पंचतंत्र के लेखक कौन है? ऑप्शन है चंद्रबरदाई, कालिदास, विष्णु शर्मा, अरुंधति राय। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, पंचतंत्र के लेखक हैं विष्णु शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से नोबेल पुरस्कार किस क्षेत्र में नहीं दिया जाता है? ऑप्शन है कृषि, साहित्य, शांति, अर्थशास्त्र। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, कृषि के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है।
निम्न में से केंद्र शासित प्रदेश कौन है? ऑप्शन है गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, अंडमान निकोबार। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, केंद्र शासित प्रदेश है अंडमान निकोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीराकुंड बांध किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है उड़ीसा, उत्तराखंड, पंजाब, हिमाचल प्रदेश। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, हीराकुंड बांध उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरी का एस आई मात्रक क्या है? ऑप्शन है किलोग्राम, लीटर, पाउंड, मीटर। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, दूरी का एस आई मात्रक है मीटर। माइकल फैराडे ने किस नियम का प्रतिपादन किया था? ऑप्शन है विद्युत अपघटन का नियम, चुंबकत्व का नियम, बल का नियम, प्रत्यास्था का नियम। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, विद्युत अपघटन का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इंसुलिन के खोजकर्ता कौन है? ऑप्शन है Frederick Banting, Louis Pasteur, Alexander Fleming, Robert Hooke. तो इसका ऑप्शन नंबर ए होगा, फ्रेडरिक बैंटिंग, इंसुलिन के खोजकर्ता। विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? ऑप्शन है रतौंधी, स्कर्वी, रिकेट्स, बेरी बेरी। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, विटामिन ए की कमी से रतौंधी नामक बीमारी होती है। अगला क्वेश्चन है, आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है? टी बी, घेंघा, हैजा, मलेरिया। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, आयोडीन की कमी से घेंघा नामक रोग होता है। पेनिसिलिन के खोजकर्ता कौन से वैज्ञानिक थे? ऑप्शन है बैंटिक, पास्चर, फ्लेमिंग, हुक। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, फ्लेमिंग, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग पेनिसिलिन के खोजकर्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हमारे शरीर को शीघ्र ऊर्जा कौन प्रदान करता है? ऑप्शन है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, विटामिन। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, कार्बोहाइड्रेट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अणु एवं परमाणु में से किसका भार अधिकतम होता है? तो देखिएगा ऑप्शन है अणु, परमाणु, दोनों में बराबर, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें देखेंगे इसका ऑप्शन नंबर ए सही है, अणु का भार अधिकतम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज के अंकुरण के लिए सबसे उपयुक्त क्या है? सूर्य का प्रकाश, मिट्टी, आर्द्रता, ये सभी। तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ये सभी। देखेंगे आपेक्षिक आर्द्रता मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? ऑप्शन है हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर, एनीमोमीटर। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, हाइग्रोमीटर। अगला क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है? ऑप्शन है तांबा, कैल्शियम, लोहा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, हीमोग्लोबिन में लोहा नामक धातु पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, पीतल किसका मिश्रण होता है? ऑप्शन है तांबा और जस्ता, तांबा और टिन, जस्ता और एल्यूमिनियम, निकिल और एल्यूमिनियम। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, पीतल तांबा और जस्ते का मिश्रण होता है। अगला क्वेश्चन है, नाइट्रोजन वायुमंडल में उपस्थित ऑक्सीजन से हल्का होती है या भारी? तो इसका ऑप्शन है भारी होती है, हल्की होती है, दोनों बराबर, इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा, हल्की होती है। नाइट्रोजन वायुमंडल में उपस्थित ऑक्सीजन से हल्की होती है। डिहाइड्रेशन किसकी कमी से होती है? ऑप्शन है पानी, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, विटामिन। तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा, डिहाइड्रेशन पानी की कमी से होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चेचक होने का कारण क्या है? ऑप्शन है बैक्टीरिया, हवा, वायरस, प्रोटोजोआ। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, वायरस। अगला क्वेश्चन रीजनिंग का स्टार्ट होगा थर्टी फर्स्ट नंबर से। तीन सात ग्यारह पंद्रह और फिर इसका अगला टर्म पूछ रहा है, इसका अगला पद क्या होगा? यहाँ पर ये तीन है, तो देखिएगा तीन चार सात प्लस चार किया, सात चार ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, तो पंद्रह चार उन्नीस प्लस चार करेंगे तो वैल्यू उन्नीस होगी। तो ये इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, दस तीस पचास सत्तर, इसके बाद अगला क्रम पूछ रहा है इस श्रेणी का। तो देखिएगा यहाँ पर लिखा हुआ दस से तीस हुआ, मतलब प्लस बीस करेंगे, दस बीस तीस, तीस बीस पचास, पचास बीस सत्तर, तो सत्तर बीस नब्बे हो जाएगा, बीस जोड़ेंगे, इस सीरीज में बीस बीस प्लस किया है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ओ बी एल एस अनुपाते एस एल बी ओ समानुपाते ए पी एस बी अनुपाते क्वेश्चन मार्क। यहाँ पर देखिएगा, तो यहाँ पर देखिएगा इसमें लिखा है ओ बी एल एस का लिख दिया है यहाँ पर एस एल बी ओ। तो इसका देखिएगा ये फर्स्ट दो पद जो जोड़ा दो दो को जोड़ा बना करके, अब देखिए प्रथम दो पदों को विपरीत क्रम में लिखा है, लेकिन इधर से लिख दिया है, ओ बी को लिख दिया बी ओ और बाद वाले को भी विपरीत कर दिया, एल एस को लिखा एस एल पहले। तो उसी तरह समानुपाते सेम इसी तरह लिखेंगे ए पी एस बी को, ए पी एस बी जोड़ा पहले बना लेंगे, फर्स्ट जोड़े को बाद में और बाद वाले जोड़े को पहले, लेकिन विपरीत करके। तो एस बी को बी एस लिखेंगे तो यहाँ हो जाएगा बी एस, फिर यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी ए पी को पी ए, तो बी एस पी ए। तो इसका ऑप्शन नंबर देखिए सी में दिया है ये बी एस पी ए, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यदि किसी सांकेतिक भाषा में इंडिया को लिखा जाता है A I D N I लिखा जाए तो भारत को क्या लिखा जाएगा? तो यहाँ पर देखिए I N D I A India को लिखता है ए I D N I, मतलब ये विपरीत क्रम में लिख देता है ए I D N I इधर से। तो इसी तरह भारत को भी लिखेंगे विपरीत क्रम में, तो इधर से लिखेंगे T A R A H B, इसका हो जाएगा T A R A H B, तो अब इसमें देखिए फर्स्ट और लास्ट लेटर देख लेंगे जिसमें टी बी होगा। तो इसमें देखिए सभी में टी बी है, देखिए फर्स्ट और लास्ट में, तो ए आर ए एच जिसमें होगा वही ऑप्शन सही होगा। तो देखिए ए आर ए एच इसका फर्स्ट ऑप्शन ही सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक तीन पाँच सात नौ क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पर देखिएगा ये लिखा हुआ है जो कहते हो, इसमें देखिए दो प्लस करेगा तो एक प्लस दो तीन हुआ, तीन प्लस दो करेंगे पाँच आएगा, पाँच प्लस दो करेंगे सात, सात दो नौ, अगला पद के लिए दो और जोड़ देंगे तो ग्यारह हो जाएगा। इसका ऑप्शन नंबर डी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यदि a plus B बराबर नौ, a into B बराबर बीस हो तो a square plus b square का मान क्या होगा। तो यहाँ पर इसका फार्मूला होगा सरसमी का, a square plus b square बराबर, अब यहाँ देखिए a plus B दिया है तो यहाँ पर लिखेंगे a plus B का होल स्क्वायर, प्लस वाला वैल्यू लेंगे तो माइनस यहाँ टू ए बी हो जाएगा। यदि यहाँ माइनस वाली वैल्यू देता तो इधर प्लस टू ए बी कर देते। अब देखिए इसकी सरसमिकाएँ दो होती हैं। अब इसका मान रखेंगे ए प्लस बी का, तो यहाँ नौ रखेंगे तो नौ का स्क्वायर माइनस दो गुणे यहाँ पर ए इंटू बी बीस है तो यहाँ पर ए इंटू बी का मान बीस रखेंगे, नौ का स्क्वायर इक्यासी हो जाएगा माइनस बीस दूनी चालीस, तो इक्यासी में चालीस घटाएंगे तो वैल्यू इकतालीस बचेगी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नौ आठ छः तीन नौ तीन एक का औसत क्या होगा। तो औसत के लिए देखिएगा एवरेज का फार्मूला होता है आंकड़ों का योगफल बटे आंकड़ों की संख्या। तो आंकड़े जब जोड़ेंगे ऊपर तो नौ धन आठ धन छः धन तीन धन नौ ये दिया हुआ है और प्लस तीन प्लस एक, तो यहाँ पर इनको सबको जोड़ के अब भाग कर देंगे जितनी संख्याएं हैं, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात से भाग करेंगे तो वैल्यू यहाँ जोड़ने पर आएगी नौ आठ सत्रह छः तेईस तीन छब्बीस, छब्बीस नौ यहाँ पर पैंतीस, पैंतीस तीन अड़तीस एक उनतालीस, यहाँ जोड़ने पर उनतालीस और बटे रहेगा सात। अब सात से भाग करेंगे तो वैल्यू आ जाएगी सात एक कम सात, सात पना पैंतीस, फिर चार तो दशमलव लगाएंगे चालीस हुआ, सात पना पैंतीस, फिर पाँच पचास हुआ तो सात सता उनचास, तो इसका वैल्यू हो जाएगा पाँच दशमलव पाँच सात, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन इसका देखेंगे, जीरो दशमलव जीरो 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 आठ चार एक का वर्गमूल क्या होगा। तो यहाँ पर देखिएगा जब भी वर्गमूल ज्ञात करना हो दशमलव वाली संख्या का, तो यहाँ पर देखिए जीरो दशमलव जीरो जीरो आठ चार एक, आठ सौ इकतालीस का वर्गमूल तो उनतीस होता है, पर दशमलव स्थान में देख लेंगे यहाँ पर जितने अंक हैं तो उसका जस्ट आधे अंक रखेंगे वर्गमूल में। तो यहाँ देखिएगा दो दो चार दो छः अंक है तो वर्गमूल में तीन अंक रखेंगे दशमलव स्थान में, तो शून्य दशमलव ये आठ सौ इकतालीस का वर्गमूल उनतीस हो गया और एक यहाँ शून्य लगाएंगे तो शून्य दशमलव शून्य दो नौ आएगा इसका वर्गमूल। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला क्वेश्चन इसका देखेंगे, किन्हीं दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात चार है, प्रत्येक संख्या में पाँच जोड़ दिया जाए तो अनुपात चार अनुपात पाँच हो जाता है, तो संख्या ज्ञात करें। तो देखिए पहला अनुपात दिया है यहाँ पर तीन अनुपात चार, जो पहला संख्याओं का अनुपात है। अब प्रत्येक संख्या में पाँच जोड़ दिया जाए तो नया अनुपात देखिए यहाँ दिया है दूसरा चार अनुपात पाँच। तो पहले दोनों अनुपात लिख लेंगे। अब यहाँ पर देखेंगे अनुपात में कितना जोड़ रहा है, तो तीन से चार हुआ मतलब प्लस वन हो रहा है। यहाँ भी देखिए चार से पाँच हुआ मतलब प्लस वन, तो एक का अनुपात में एक जोड़ रहा है, लेकिन यहाँ पर वैल्यू दिया है पाँच, तो एक अनुपात की वैल्यू किसके बराबर हो गई पाँच के, तो इसलिए तीन बराबर हो जाएगा। जब एक बराबर पाँच तो तीन बराबर पंद्रह, पाँच तीन पंद्रह और चार बराबर हो जाएगा चार पंचे बीस, तो संख्याएं पंद्रह और बीस होंगी, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे इसका, एक बटे दो प्लस एक बटे छः प्लस एक बटे तीन को सरल कीजिए। तो देखिए यहाँ पर भिन्नों को जोड़ना है और इन भिन्नों में दी गई भिन्नों में देखिएगा इसके हर समान किए जा सकते हैं, मतलब यहाँ छः है तो इसको भी छः बनाया जा सकता है, तो तीन का गुणा करेंगे तो अंश में भी तीन का गुणा करेंगे तो दो तिहाई छः यहाँ हो जाएगा हर में, वहाँ तीन एक कम तीन, और इसको भी छः बना सकते हैं तो दो का गुणा कर देंगे तो ये छः हो जाएगा, यहाँ भी दो का गुणा करेंगे तो देखिए हर समान हो गए, तो यहाँ लिख देंगे छः क्योंकि सभी के हर में छः हो गया। यहाँ तीन एक कम तीन प्लस ये एक होगा प्लस दो एक कम दो, तो यहाँ जोड़ने पर वैल्यू हो जाएगी तीन दो पाँच एक छः और बटे में भी छः, तो छः कैंसिल होगा तो यहाँ पर वैल्यू एक होगी, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, सत्तर प्लस पचास का बीस प्रतिशत बराबर क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ देखिए सत्तर प्लस पचास और का का मतलब होता है गुणा, और बीस ये प्रतिशत हटेगा तो बटे में आ जाएगा सौ, तो यहाँ जीरो जीरो कैंसिल आउट कर देंगे, पाँच दूनी दस, तो सत्तर में दस जुड़ेगा तो यहाँ पर वैल्यू हो जाएगी अस्सी, सत्तर प्लस दस अस्सी, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, पच्चीस सौ रुपये का चार प्रतिशत साधारण ब्याज की दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात करें। तो यहाँ पर देखिएगा साधारण ब्याज मतलब सिंपल इंटरेस्ट या साई बराबर मूलधन गुणे सूत्र इसमें लगाएंगे दर, यहाँ मूलधन गुणे दर गुणे समय दिया है दो वर्ष, तो मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे सौ, तो यहाँ से जीरो जीरो कैंसिल आउट करेंगे, पच्चीस चौको सौ दूनी दो सौ, तो यह सही हो जाएगा दो सौ रुपये, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन है इसका, राम एक वस्तु को सात सौ पचास रुपये में खरीदकर आठ सौ रुपये में बेच देता है, तो कुल लाभ अथवा हानि ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए सी पी दिया है क्रय मूल्य सात सौ पचास रुपये और विक्रय मूल्य यानी एस पी दिया है आठ सौ रुपये। तो यहाँ पर देखिए विक्रय मूल्य अधिक है क्रय मूल्य से, ये विक्रय मूल्य, तो इसको माइनस कर लेंगे आपस में, तो पचास रुपये होगा, तो यहाँ पर पचास रुपये लाभ होगा, क्योंकि जब विक्रय मूल्य अधिक हो तो लाभ होता है उस कंडीशन पर, तो इसका ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जीरो दशमलव आठ सात छः तीन प्लस जीरो दशमलव सात तीन एक बराबर क्वेश्चन मार्क। देखिए दोनों को जोड़ेंगे तो दशमलव वाली संख्याएं दो हैं तो ये दशमलव एक दूसरे के नीचे लिख लेंगे पहले, और यहाँ उत्तर में भी दशमलव के नीचे दशमलव ही आएगा। अब देखिए दशमलव के बाईं ओर और दशमलव के दाईं ओर वाला सेट कर लेंगे तो यहाँ जीरो दशमलव आठ सात छः तीन ये वैल्यू लिखी हुई है और यहाँ जीरो दशमलव सात तीन एक, तो यहाँ पर देखिए जीरो दशमलव सात तीन एक। अब इसको जोड़ देंगे दोनों को तो देखिए तीन ही रहेगा, छः एक सात, यहाँ सात तीन दस की शून्य हासिल एक, आठ सात पंद्रह एक सोलह, और ये शून्य में एक जोड़ेंगे तो यहाँ पर एक दशमलव छः जीरो सात तीन। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर देखिए, इसमें देखिए ऑप्शन नंबर डी है एक दशमलव छः जीरो सात तीन, ये डी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, चतुर्भुज की कितनी भुजाएं होती हैं? तो चतुर्भुज में चार भुजाएं होती हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला क्वेश्चन है सात स्क्वायर प्लस छः स्क्वायर प्लस पाँच स्क्वायर बराबर क्वेश्चन मार्क। तो सात का स्क्वायर उनचास होगा प्लस छः का स्क्वायर छत्तीस और प्लस पाँच का स्क्वायर पच्चीस। अब ये इसमें उनचास छत्तीस पच्चीस जोड़ना है तो इसका एक सौ दस आएगा जोड़ने पर, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वृत्त का व्यास चौदह सेंटीमीटर हो तो क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर देखिए व्यास दिया है चौदह सेंटीमीटर, तो त्रिज्या हो जाएगी सात सेंटीमीटर, इसकी हाफ होगी तो त्रिज्या आधी कर लेंगे, त्रिज्या सात सेंटीमीटर। अब वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर, तो वैल्यू पुट कर देंगे पाई की बाईस बटे सात इंटू त्रिज्या सात दिया है तो सात का स्क्वायर मतलब सात गुणे सात, सात से सात कैंसिल करेंगे, बाईस सत्ते एक सौ चौवन सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये इसका ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो और दो माइनस दो का योग क्या होगा? दो और माइनस दो का योग क्या होगा? तो यहाँ पर देखिएगा दो दोनों को जोड़ना है तो और की जगह प्लस हो जाएगा और ये माइनस दो, दो प्लस माइनस दो, तो यहाँ पर देखिए प्लस माइनस माइनस होगा तो दो माइनस दो घटाएंगे दो में दो तो शून्य हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला देखिए तेरह बटे इक्यानवे का व्युत्क्रम क्या होगा? व्युत्क्रम का मतलब होता है अंश और हर को उलट देना है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा, इक्यानवे बटे तेरह इसका व्युत्क्रम। अगला क्वेश्चन है इसका, पिता की उम्र चालीस वर्ष है, यदि पुत्र की उम्र पिता की उम्र की आधी हो तो पुत्र की उम्र ज्ञात कीजिए। तो देखिए पिता की उम्र चालीस वर्ष है और पुत्र की उम्र पिता की उम्र की आधी है तो मतलब पुत्र की उम्र बीस वर्ष हो जाएगी, तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही है। और इस चैनल के प्लेलिस्ट में आपको आर्मी से रिलेटेड सभी वीडियो मिल जाएंगे। आर्मी का मैथ्स, आर्मी का रीजनिंग, आर्मी का जी के जी एस इस चैनल के प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, तो आप विजिट करके सर्च कर सकते हैं।